हाई एवरिवन, श्री गुरू गोबिन सिंग कॉलिज अफ कॉमर्स युनिवर्सटी अफ डरी जो की पितम पुरह में हैं, अपने फॉरन लेंग्विज कोर्सिस के एड्मिशन शुरू कर दिया हैं इस कॉलिज ने, फॉरन लेंग्विज के अंदर आप इसमें फ्रेंच, जर प्रोग्राम कर सकते हो, यह जो एड्मिशन होते हैं, यह सिर्फ मेरिट बेस पर होते हैं, और a separate application form needs to be submitted for each language, यानि कि अलग-अलग languages के अब लिए apply करना चाहते हो, तो अलग-अलग form भरा जाएगा, a student will be admitted to only one of the language, यानि कि प्रोग्राम में एड्मिशन ले सकते हो, अप्ला complete application form अगा, तो वो accept नहीं करा जाएगा, transfer certificate, transfer from one certificate course to another will not be permitted, एड्मिशन के बाद आप अपना certificate program change नहीं कर सकते हैं, प्रेफरेंस उन लोगों को दी जाएगी जो श्री गुरू गोबिंसिंग कॉलिज के student हैं, बागे एड्मिशन सभी के लिए open हैं, लेकिन प्रेफरेंस दी जाएगी उन लोगों को, eligibility की बात करें, तो इसमें class 12 में aggregate आपके 45 वर्टसन माक्स होने चाहिए, एक साल का दोस्तों ये program है, certificate program, classes will be held thrice a week after the regular classes of the college, ठीक है, मतब अब्वियस सी बात है, दोपर में ही आप पी क्लास लगेंगी, तीन चार बजे के आसपस, और हफते में ती गुरु गुरु गॉबिन सिंग कॉलिज के student रहे हैं, current student है, उनकी 13,500 रुपे फीज है, और जो former student रहे गाए हैं इस college के, जो पहले X student है, उनकी 14,500 है, और बागी other students के लिए 16,500 की फीज है, इसके लिए 510 रुपे examination फीज अलग से जाएगी, admission का process क्या भी, सबसे पहले आपको 100 रुपे पे करने है, registration fees, इस link पर जाकर, उसके बाद step 2 है, payment करने के बाद, search for transaction ID by entering your mobile number and email ID, go to button bottom of this page, इस page ये bottom पे जाकर आपको अपनी transaction ID वगरा search कर दी है, और अपना mobile number और email ID लिखना है, और submit बटन पे क्लिक करना है, उसके बाद आपक transaction ID not down कर लेनी है, और ही जो transaction ID है, यह fill करा जाएगा registration form में, ठीक है, payment करने के बाद, transaction ID यहाँ मिलेगी आपको, transaction ID मिल गई, फिर आपको registration करना है, registration करने के लिए बिए अलग-अलग links courses wise बनाए गए है, French, German और Japanese language के लिए, यहाँ जाकर आपको form बरना है, इसके बाद, आपको document upload करना है कुछ, जिसमें आपका photograph होगा, और signature होगा, self-attested copy होगी, 10th और 12th की mark sheet की, और अगर graduation या post graduation करी होई है, तो उसकी photo copy आप लगा सकते हो, अगर करी होई है तो, और character certificate चाहिए होगा आपको last institute से, submission होने के बाद, आपको एक confirmation email बज़ा जाएगा, आपकी registered email ID पर, और candidate selected कर दे जाएंगे, उनको college website पर inform कर जाएगा, यानि कि selected candidate के लिए college की website पर आएगी, और list आने के बाद, आपको payment है, admission fee अगर आपका नाम रहता है, तो तीन दिन के अंदर आपको payment करनी होगी, last date for submission of form is 24 अगस, यानि कि ये जो form निकले हुए है, इसको भरने के last date 24 अगस है और आप college की website पर जागर further updates ले सकते हो, यहाँ पर कुछ teachers का number mention है, रवनी, दुगल, लातिका सिंग और अमिद गोस्वामी, अब इन teachers से contact कर सकते हो, अगर आप भी कुछ further queries है तो, form कहां मिलेगा आपको ये college की official website है, ठीक है, website पर आओगे, थोड़ा सा नीचे scroll करोगे, तो यही पर आपको notices के section में, यह notice मिल जाएगा, यहाँ से download कर सकते हो, आप form को, जो भी links हैं, और इसी PDF के अंदर हैं, वहाँ जाकर आप form भर सकते हो, thank you